दोस्तों, मैंने कुछ दिनों पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने एक क्वेश्चन का जवाब दिया था कि हम Facebook पर कितने फ्रेंड्स बना सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि आप Facebook पर अधिक से अधिक 5000 फ्रेंड्स बना सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बना सकते। लेकिन उसी वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक सेटिंग है जिससे आप अपने Facebook पर 5000 से ज़्यादा फ्रेंड्स ला सकते हैं, जितना भी आप चाहें। तो यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने Facebook में 5000 से ज़्यादा फ्रेंड्स कैसे बनाएँ। अगर आपको 5000 से ज़्यादा फ्रेंड्स बनाने हैं अपने Facebook में तो कैसे आप कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में पहले Facebook ऐप को ओपन कर लेना है। तो अभी मैं Facebook में आ चुका हूँ। अगर आप अपने Facebook में 5000 से ज़्यादा फ्रेंड्स बनाने जाएंगे तो आप जब भी फ्रेंड रिक्वेस्ट को कंफर्म करेंगे या ऐड फ्रेंड पर क्लिक करेंगे तो Facebook की तरफ से वार्निंग आने लगता है कि आप 5000 से ज़्यादा फ्रेंड नहीं ऐड कर सकते। लेकिन जो सेटिंग मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको करने के बाद आप अपने अकाउंट में 5000 से ज़्यादा फ्रेंड्स ला सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, अकाउंट में आने के बाद यहाँ किनारे में देखिए आपको तीन लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ स्क्रॉल करके नीचे आइए, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। फिर यहाँ पर आपको एक कैटेगरी दिखेगा ऑडियंस एंड विजिबिलिटी, इसके अंदर एक ऑप्शन है how people find and contact you, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है who can send you friend request, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एवरीवन से हटाकर फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स कर देना है। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा who can see your friend list, इस पर क्लिक करके यहाँ पर भी आपको पब्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन है people with your email address, इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर पॉसिबल कनेक्शन पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन है people with your phone number, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर भी पॉसिबल कनेक्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। हो सकता है यहाँ पर पब्लिक का ऑप्शन हो तो पब्लिक पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर आपको यहाँ से बाहर आना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ऑप्शन मिलेगा who can follow me, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पब्लिक कर लेना है। यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है सबको आपको पब्लिक कर लेना है या फिर एवरीवन कर लेना है। यहाँ देखिए ऑप्शन है who can see your followers on timeline, इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर भी आपको पब्लिक कर लेना है। फिर यहाँ पर है who can see the people pages list you follow, इसको भी पब्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन है who can comment on your public post, इसको भी पब्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर पब्लिक नोटिफिकेशन, इसको भी पब्लिक कर दीजिए। प्रोफाइल इन्फो है, इसको भी पब्लिक कर दीजिए। तो पब्लिक या एवरीवन का ऑप्शन होगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। अब जब आप अपने Facebook प्रोफाइल में जाएंगे, यहाँ पर हम Facebook प्रोफाइल को ओपन कर लेते हैं। फिर यहाँ पर तीन डॉट है, इस पर आप क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा व्यू एज, इस पर आप क्लिक करेंगे तो अब देखिए आपके Facebook account पर फॉलो का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपके अकाउंट को कोई भी फॉलो कर सकता है, कितने भी लोग फॉलो कर सकते हैं। जो फॉलोअर्स हैं वो एक तरह से फ्रेंड ही हैं। तो इस प्रकार से आप अपने Facebook account पर जितने चाहे उतने फ्रेंड्स ला सकते हैं। आपको यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन मिल जाएगा। अब 5000 से ज़्यादा लोग आपको फॉलो कर सकते हैं, चाहे वो 1 लाख हो, 2 लाख हो, 5 लाख हो, 10 लाख, और वो सारे आपके फ्रेंड्स की तरह ही रहेंगे। तो इस प्रकार से जब आप फॉलो का बटन लगा लेंगे अपने अकाउंट पर तो 5000 से ज़्यादा आप कितना भी फ्रेंड्स अपने अकाउंट पर ऐड कर सकते हैं। ये एक जेन्युइन तरीका है।
तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।